तो welcome students, आप सभी के अपने चैनल SKM एक बार फिर से स्वागत है, बहुत जोर से तरीके से स्वागत है। यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से हम बताने का प्रयास करेंगे और समझाने का प्रयास करेंगे। जो भी चीज़ें रहेंगी आपके सामने रहेंगी। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपके लिए जानना जरूरी है कि देखिए सबसे पहले आपको क्या होना चाहिए इसमें कि देखिए हमने आपको सारी चीज़ों को बता रखा है, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स हमारे नए होंगे तुरंत चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कर देंगे, कमेंट कर देंगे। और जो आपकी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में दे दी गई हैं, वहाँ से जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि बहुत कमेंट आ रहा है मेरे पास बच्चों का कि सर आप लेटर पत्र लिख कर बताइए, ठीक है, पत्र लिख कर बताइए, पत्र क्या होता है, कैसे हम लिखें, इसके बारे में क्या चीज़ें हैं, तो सारी चीज़ों को इसमें डिस्कस करेंगे। और बस आप हमारे साथ बने रहिए और अच्छी तरीके से आपको पत्र लिख कर भी बताएंगे क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए पत्र में, क्या क्या चीज़ें लिखनी चाहिए, ठीक है। और जो देखिए आपका पेपर जो होता है 3 घंटे 15 मिनट का होता है और आपको ब्लू और ब्लैक पेन के अलावा कोई भी पेन यूज नहीं करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको पत्र में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या है, पत्र में पत्र लेखन के समय ध्यान देने योग्य बातें, ठीक है, योग्य बातें। अब देखिए इसमें मेरे भाई बच्चों आपको लेटर पत्र तो बहुत लिखते हैं, सब लोग लिख लेते हैं, लेकिन जो ध्यान देने योग्य बातें होती हैं उसका क्या होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए क्या होगा, फर्स्ट पॉइंट में आपको क्या देना चाहिए इसमें, फर्स्ट पॉइंट में लिखना है पत्र लिखने वाले, क्या देना चाहिए, पत्र लिखने वाले, ठीक है। आपको कहीं जाना नहीं है, लास्ट तक जुड़े रहना ताकि सारी चीज़ आपको समझ में आ जाए, ठीक है। पत्र लिखने वाले, ठीक है, पत्र लिखने वाले तथा पाने वाले, ठीक है, पाने वाले दोनों के नाम तथा, ठीक है, तथा पते का उल्लेख होना चाहिए, पते का उल्लेख होना चाहिए, ठीक है। ये आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है मेरे प्रेसिडेंट। अगर आपको एग्जाम में 95% पाना है, अभी देखिए कल आपकी पूरी हिंदी की क्लासेस ही चलेंगी, सारा दिन आपको जितना भी चीज़ें रहेंगी सारी चीज़ें आपको एक दिन में ही बता दिया जाएगा। उसके बाद जैसा जैसे आपका पेपर होता है सुबह भी आपकी क्लासेस चलेंगी, सारी चीज़ें आपको उसमें बता दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए यानी कि अब आपको देखिए पत्र विषय स्पष्ट होना चाहिए। अगर दूसरे पॉइंट की बात करें तो इसमें जो विषय आप लिखेंगे वो क्या होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए। स्पष्ट का मतलब क्या होता है कि अच्छी तरीके से आपको वहाँ पर मेंशन करना चाहिए, ठीक है, होना चाहिए। अब देखिए अगला जो पॉइंट रहेगा हमारा, पत्र में अनावश्यक बातों को सम्मिलित नहीं किया जाना चाहिए। यानी कि तीसरा पॉइंट देखिए क्या है, यानी आपका जो पत्र होगा उसमें जो अनावश्यक बातें हैं, यानी कि अनावश्यक बातें, ठीक है, अनावश्यक बातें, अनावश्यक बातें नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपके वहाँ पे नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और जो आप पत्र लिखेंगे तो आप सब लोग जानते हैं कि राइटिंग, हमारा जो राइटिंग है अच्छी तरीके से होनी चाहिए, ठीक है। राइटिंग में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। राइटिंग आपको इतनी अच्छी तरीके से वहाँ पे लिखना चाहिए कि आपको सारी चीज़ें क्लियर रहें, ठीक है। चलिए अब देखिए, पत्र को इस प्रकार समाप्त किया जाना चाहिए कि उसका संदेश स्पष्ट हो सके। यानी कि जैसे आप लास्ट में कुछ लिखते हैं ना कि उसमें एक संदेश देना होता है आपको कि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप ऐसा हो जाएगा, तो वहाँ पे एक संदेश वाली बात आती है। तो आप इसलिए वहाँ पर क्या होना चाहिए, संदेश वाली बातों को स्पष्ट हो सके तो लिख देना चाहिए, ठीक है। चलिए अब देखिए आगे हम आपको थोड़ा लेटर जो पत्र होते हैं, 2-4 लेटर आपको लिख कर बताएंगे और बता भी देंगे कि आपको कैसे कैसे आपको लेटर लिखना होगा, ठीक है। एकदम अच्छी तरीके से आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए पहला जो हमारा, अगर हम पत्र की बात करें, पहले पत्र की बात करें तो पहला पत्र देखिए क्या होगा, बाढ़ पीड़ितों, किसके, बाढ़ पीड़ितों के सहायतार्थ, ठीक है, सहायतार्थ अपने ग्राम द्वारा संचित, ठीक है, क्या संचित धनराशि को पहुंचाने हेतु जिलाधिकारी, ठीक है, जिलाधिकारी को एक पत्र लिखिए। क्या लिखिए, एक पत्र लिखिए। यानी कहने का मतलब क्या हुआ स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको समझ में आ भी रहा होगा। जो भी स्टूडेंट्स हमारे होंगे बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। देखिए अगर आपको यहाँ पर बताया जा रहा है, जो भी चीज़ हम बताएंगे एकदम क्लियर बताएंगे। 50 चीज़ लेकर बताना वहाँ पर उचित नहीं होता अगर आपको उसमें से एक भी चीज़ नहीं समझ में आए। अगर हम आपको एक ही चीज़ बताते हैं पत्र लेखन, अगर आपको यहाँ पर अगर 20 नंबर की वीडियो बताते हैं, 20 मिनट में आपको 5 नंबर फिक्स हो रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात वहाँ पर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से हम बताएंगे, लिखना भी बताएंगे, जो भी चीज़ें रहेंगी। अभी आपको हमने बताया ना, ध्यान देने वाली योग्य बात है, उसको भी आपको लिख लेना है। तो अगर इसी 20 मिनट की वीडियो 20 मिनट में आपको 5 नंबर मिला है तो क्या जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको बस देखना है और अच्छी तरीके से लास्ट तक जुड़े रहना है स्टूडेंट। ठीक, चलिए देखिए लिखेंगे कैसे उसके बारे में थोड़ा आपको बताते हैं। और देखिए जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं वो तुरंत चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, ठीक है। चलिए आगे क्या होगा, देखिए यहाँ पर अच्छे तरीके से हम बताने का प्रयास करेंगे और समझाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। जैसे उज्जैन में बाढ़ पीड़ितों के सहायतार्थ अपने ग्राम द्वारा संचित धनराशि को पहुंचाने हेतु जिलाधिकारी को एक पत्र लिखिए, ठीक। किसको? जिलाधिकारी को एक पत्र लिखना है जिसमें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम आंसर की बात करें, अब देखिए इसको थोड़ा लिखेंगे तो लिखने का तरीका आपको अच्छी तरीके से बताएंगे। यहाँ पर क्या लिखेंगे, सेवा में क्या लिखेंगे, सेवा में राइटिंग आपकी सुंदर होनी चाहिए, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सेवा में अब किसको हम लिख रहे हैं, जिला अधिकारी महोदय, ठीक है, जिला अधिकारी महोदय, ठीक, यहाँ तक आपको लिख लेना है। उसके बाद अब जहाँ का जिला अधिकारी है उसका जो उस राज्य का नाम लिखना है। जैसे मान लीजिए यूपी है तो यूपी, ठीक है। तो आप जैसे प्रयागराज है तो प्रयागराज यूपी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अब देखिए अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, दिनांक, दिनांक के देखिए यहाँ पे आपको ब्लैक से लिखना होगा, यहाँ पे दिनांक, ठीक, यहाँ पे लिखना होगा दिनांक और यहाँ पे डाल देनी है डेट। मान लीजिए आज कौन सी डेट है, अगर 22 है, 22/03 डेट सन हमारा 2022, ठीक, ये आपको ऐसे लिख देना है। उसके बाद देखिए विषय, विषय हमने बताया ना बहुत सोच समझ कर आपको लिखना होगा कि विषय इतना सोच समझ कर आपको लिखना होगा कि वो आपको अट्रैक्ट करे, ठीक है। जैसे कि विषय में लिखेंगे हम क्या लिखेंगे, विषय में क्या लिखना होगा आपका, बाढ़ पीड़ितों के पास, किसके, बाढ़ पीड़ितों के पास, किसके पास, बाढ़ पीड़ितों के पास, पीड़ितों के पास संचित धनराशि, ठीक है, समझते चलिएगा, संचित धनराशि, धनराशि पहुंचाने, ठीक है, पहुंचाने से संबंधित, ठीक है, से संबंधित, ठीक है, ये आपका हो जाएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए अब हम आगे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे महाशय, क्या लिखेंगे, महाशय, ठीक है, क्या लिखेंगे, महाशय, ठीक है, क्या लिखेंगे यहाँ पे, अगर हम लिखेंगे तो महाशय या महोदय, क्या लिखेंगे, महोदय, ठीक, यहाँ पे लिखेंगे। अब देखिए अब आगे आपको इसमें जो कंटेंट होगा, जो भी चीज़ें रहेंगी उसको आपको लिखना होगा, ठीक है। जैसे आपको किस पर पत्र लिखना था, मैं बताया था ना, बाढ़ पीड़ितों के पास संचित धनराशि पहुंचाने से संबंधित था, ठीक है। तो चलिए अब जो बाढ़ में पीड़ित हुए थे लोग, उनको धन पहुंचाने के लिए यहाँ पे लिखना होगा। तो देखिए क्या लिखना होगा यहाँ पे, मैं अपने, क्या लिखना होगा, मैं अपने, अभी आप लोग साथ साथ लिखते चलिएगा और इस लेटर को लिख दीजिए क्योंकि ये बहुत बार आ चुका है, इसलिए इसको हम बताने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। तो आप बहुत बार आ चुका है तो इसके लिए इसको हम थोड़ा लिख कर आपको अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे। मैं अपने अपने ग्रामवासियों, किसको, ग्रामवासियों की ओर से निवेदन करना चाहता हूँ, ठीक है, कि हम सब गोपालपुर, कहाँ, गोपालपुर के निवासियों ने यहाँ पे क्या निवासियों, ठीक है, निवासियों ने मिलजुल कर, ठीक है, अच्छी तरीके से आपको ऐसे ही लिखना होगा और जितने भी स्टूडेंट्स हमारे जुड़ रहे हैं वो तुरंत इसको लिखकर चलते चलेंगे, ठीक है। मिलजुल कर उज्जैन, ठीक है, उज्जैन के बाढ़ पीड़ितों की सहायता हेतु 1,20,000 रुपए की राशि जमा की है, ठीक है। सहायता हेतु 1 लाख, यहाँ पे जितना भी धन आपके पास इकट्ठा हुआ है उसको आपको लिख देना है 1,20,000, ठीक है, इतना धन इकट्ठा हुआ है, ठीक है, 20,000 रुपए की। ये देखिए आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो मेरे प्यारे फ्रेंड्स आप इसको अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। जितनी भी चीज़ें रहेंगी सारी आपको अच्छी तरीके से हमने समझा दी गया। यहाँ पे अभी आपको 3-4 लेटर देंगे जिसको भी आपको तैयार कर लेना है। अब इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं आने वाला है और आपको ये ध्यान देना है कि लास्ट में जो भी हम आपको बताएंगे पत्र, उस पत्र को आपको अच्छी तरीके से लिख लेना है और उससे बाहर तो आने ही वाला नहीं है, ठीक है। चलिए, रुपए की राशि जमा की है, ठीक है, की है, और हम ग्रामीणों की प्रबल इच्छा है कि यह राशि जल्द से जल्द से जल्द ज़रूरतमंदों तक, कहाँ तक, ज़रूरत, जिसको ज़रूरत है, जरूर जिसके पास सच में बाढ़ पीड़ित परेशान है, ठीक है, ज़रूरतमंदों तक पहुंचा दी जाए, ठीक है, पहुंचा दी जाए, ठीक। अब देखिए, अब आगे आपको क्या लिखना है, जो हमने आपको लास्ट में क्या बताया था कि पत्र लेखन समय क्या करने से समाप्त किया जाने वाला शब्द क्या होगा, संदेश। अब यहाँ पे संदेश देना है आपको, ठीक है, संदेश देने वाली जो बात है उसको आपको लिखना है। अब देखिए क्या लिखेंगे यहाँ पे, आपको इस तरीके से बताने का प्रयास करेंगे। आशा है कि, क्या लिखेंगे, आशा है कि आप हमारे निवेदन को सहर्ष स्वीकारते हुए अविलंब, क्या अविलंब हमारी मांग को पूर्ण करने में, ठीक है, पूर्ण करने में हमारी सहायता, ठीक है, हमारी सहायता करेंगे ताकि संचित, ठीक है, ताकि संचित धन सही समय पर सही लोगों तक, ठीक है, सही लोगों में वितरित किया जा सके, वितरित किया जा सके, ठीक। इतनी बातें तो आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखिए आगे हम क्या लिखेंगे, धन्यवाद। क्या लिखेंगे, धन्यवाद, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो प्रार्थी है उसका नाम लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है, क्या लिखेंगे, प्रार्थी, आपका जो नाम होगा यहाँ पे नाम डाल देंगे और अपना पता जैसे यूपी का है तो यूपी डाल देंगे, ठीक है। तो ये आपको यूपी आपका गांव जहाँ है गांव डाल देंगे, जैसे मान लीजिए XYZ कोई भी चीज़ गांव हो तो यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको पत्र में लिखनी होंगी। देखिए हमने आपको पत्र लिखकर बताया पूरा, ठीक है। तो इतना पत्र आपको कैसे लिखना होगा अभी आप फिर से आप लोग समझ लीजिए। जैसे आपको क्या लिखना है, सेवा में जिलाधिकारी महोदय, जिला अधिकारी महोदय प्रयागराज यहाँ पे डाल सकते हैं 22/3/2022, ठीक है। यहाँ जो आपकी डेट है वो लिख देंगे। विषय क्या होगा, बाढ़ पीड़ितों के पास संचित धनराशि पहुँचाने संबंधित, ठीक है। चलिए महोदय, अगला क्या है, महोदय मैं अपने ग्रामवासियों की ओर से निवेदन करना चाहता हूं कि हम सब गोपालपुर के निवासियों ने मिलजुल कर उज्जैन के बाढ़ पीड़ितों की सहायता हेतु 1,20,000 रुपये की धनराशि जमा की है और हम ग्रामीणों की प्रबल इच्छा है कि यह राशि जल्द से जल्द जरूरतमंदों तक पहुंचा दी जाए, ठीक है। ये दूसरे गांव के लोग हैं जिन्होंने धन इकट्ठा करके दूसरे गांव की सहायता करना चाहते हैं, ठीक है। अब देखिए ज़रूरतमंदों तक पहुंचा दे, आशा है कि हम आप हमारे निवेदन को सहर्ष स्वीकारते हुए अविलंब हमारी मांग को पूर्ण करने में हमारी सहायता करेंगे, ताकि संचित धन सही समय पर सही लोगों तक वितरित किया जा सके। तो यहाँ पर धन्यवाद लिखना होगा, प्रार्थी का नाम लिखना होगा और अपना पता डाल देना होगा जहाँ से आप पत्र को भेज रहे हैं। तो ये देखिए आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए अब आपको 3-4 पत्र आपको और बता देते हैं जिसमें कि आपको आने की संभावना 100% या कम सिक्योरिटी के साथ आपको हम बताएंगे। यहाँ पे जिस तरीके से हमने ये वाला लिखा है उसी तरीके से उनको भी लिखना होगा और अच्छी तरीके से आपको लिख, I hope आप लोग लिख भी लेंगे और आप पढ़ लेंगे। आज इसको छोड़ेंगे नहीं, 1 घंटे 2 घंटे जो भी लगे आप पढ़कर तैयार कर लीजिए, बहुत अच्छी बात है आपके लिए। अब देखिए दूसरा हमारा क्या है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा है कि भारतीय, ठीक है, भारतीय कृषकों की समस्याओं का उल्लेख करते हुए राज्य कृषि मंत्री को आवेदन प्रस्तुत कीजिए, ठीक है, आवेदन प्रस्तुत कीजिए, ठीक। अब देखिए आपका पहला दूसरा नंबर क्या हो गया, भारतीय कृषियों की समस्याओं का उल्लेख करते हुए राज्य कृषि मंत्री को आवेदन प्रस्तुत कीजिए। अब इसको भी आपको अपने कॉपी में लिख लेना है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप एग्जाम के दृष्टिकोण से इसको भी आपको लिख लेना है अच्छी तरीके से और समझ भी लेना है, ठीक है। अब देखिए तीसरे नंबर की बात करें, तीसरा नंबर क्या है कि अपने नगर, ठीक है, अपने नगर में प्रदूषण से उत्पन्न स्थिति का वर्णन करते हुए उचित अधिकारी को आवेदन पत्र लिखिए। क्या लिखना है? आवेदन पत्र लिखिए। ठीक, आपको इस तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखिए जो अगला है, अगला क्या है हमारा, चौथा नंबर क्या है उसको भी आपको लिख लेना है। क्या है हमारा? अपने गांव में वृक्षारोपण, ठीक है, वृक्षारोपण हेतु जिले के वन अधिकारी, किसको? वन अधिकारी को एक प्रार्थना पत्र लिखिए। ठीक है, एक प्रार्थना पत्र लिखिए। ठीक है, प्रार्थना पत्र लिखिए। चौथा नंबर ये हो गया। अब पांचवा नंबर की बात करते हैं। पांचवा नंबर देखिए क्या होगा। पांचवा number very very most important, ये भी आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, देखिए पांचवा नंबर में हम क्या लिखेंगे। पांचवा नंबर में देख लीजिए आप लोग यहाँ पे, अपने नगर की, किसकी? अपने नगर की सार्वजनिक, क्या? सार्वजनिक भूमि पर, किस पर? भूमि पर हुए अवैध कब्जे को हटाने के लिए नगर पालिका, ठीक है, नगर पालिका अध्यक्ष को एक शिकायती पत्र लिखिए। एक शिकायती पत्र लिखिए। ठीक है, पत्र लिखिए, ये हो जाएगा। अब ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो पांच हमने आपको बताया ना, अब यही पांचों में से आपका कोई ना कोई एक जरूर आ जाएगा। हमने एक आपको लिख कर भी बता दिया है स्टूडेंट्स। तो इतनी जानकारी आपको अगर पसंद आती है तो आप चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, हमने कल निबंध बताया था, तो निबंध भी आज आपको बता देते हैं। जो भी निबंध होगा, निबंध चलिए आपको अभी अब दूसरे वीडियो में बताएंगे। चलिए आगे आपको बताते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जो भी अगर आपको यहाँ पे क्वेरी अच्छी लगी हो, यानी जो भी चीज़ें बातें अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और जिस भी आप वीडियो चाहिए, ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।